Hello friends, welcome to my YouTube channel VLOGGER YASH. चार वीडियोस के बाद जो है biology, maths, English, history, civics and contemporary world, chemistry की वीडियो भी आ गई है आपके सारे डाउट्स क्लियर करने के लिए। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए और अपने सिलेबस रिलेटेड इश्यूज को क्लियर कीजिए, सब इसमें अच्छे से समझा दिया गया है। तो फ्रेंड्स, हम पीरियोडिक प्रॉपर्टीज जो हमारी यूनिट वन है उसमें आते हैं। Chapter one periodic properties and their variation in groups जो भी है ये पूरा देख लीजिए आप, फर्स्ट पूरा आ रहा है ये। Second, periodicity on the basis of atomic number for elements, ये वाला हमारा पूरा पार्ट आ रहा है और ऊपर वाले पार्ट में सारा इंक्लूडेड है, कुछ भी कट नहीं हुआ है। जो भी कट हुआ होगा आपको या तो क्रॉस दिख जाएगा या अंडरलाइन दिख जाएगा आगे। तो ये आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है, पूरा पार्ट का आपका स्टडी करना है। फ्रेंड, सेकंड यूनिट है हमारी केमिकल बॉन्डिंग, उसमें जो इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्डिंग है वो हमारा देख लीजिए आप, दो पॉइंट है, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, फिर characteristics property of electrovalent compounds. तो ये हमारा पूरा चैप्टर आएगा, चैप्टर कह लीजिए उसका पार्ट है ये इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड बॉन्डिंग। तो ये वाला हमारा पूरा पार्ट आ रहा है, इसमें से भी हमें कुछ नहीं छोड़ना है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा कोवेलेंट बॉन्डिंग, इसमें से भी तीनों पॉइंट है जितने भी हमें ये electron dot structure, polar covalent compounds, characteristics properties of covalent compounds, तो ये हमें पूरा करना है। Comparison of electrovalent and covalent compounds जो बोल्ड ब्लैक में लिखा हुआ है वो हमें पूरा स्टडी करना है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट आता है हमारा कोऑर्डिनेट बॉन्डिंग, इसमें भी हमें definition, the lone pair effect of oxygen atom of the water molecule at the nitrogen atom of the ammonia molecule to explain the formation of H3O plus and OH ions in water and NH4 plus ion। और ये जो बोल्ड में लिखा है the meaning of lone pair, ये हमें पूरा पार्ट स्टडी करना है। तो कुल मिला के हमें जो दो यूनिट्स है वो पूरी पूरी स्टडी करनी है, उसमें कुछ नहीं छोड़ना है, जो वो बॉन्डिंग हो और टेबल। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारा थर्ड जो यूनिट है वो है study of acid bases and salt. तो एसिड बेसिस एंड सॉल्ट का हम दो पार्ट्स देख लेते हैं। तो दो पार्ट जो है simple definition in terms of molecule and their characteristics property, ion present in mineral acids, तो इसके चारों पॉइंट ये सब हमें पूरा पूरा स्टडी करना है, इसमें से भी अभी कुछ नहीं छोड़ना है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम थर्ड पार्ट देख लेते हैं, definition of salt, types of salts, ये हमें पूरा पार्ट करना है। देख लीजिए थर्ड पार्ट लिखा है उसमें types of salt, normal salt, acid salts, तो ये हमें पूरा करना है। और चौथा पार्ट जो है action of dilute acids on salts, ये पहले रिड्यूस नहीं हुआ था लेकिन जो अभी लेटेस्ट अपडेट आई है उसमें ही रिड्यूस हो चुका है। और जो फिफ्थ पार्ट था वो पहले ही रिड्यूस हो चुका था, फिफ्थ पार्ट ब्लू टिक वाले जो है वो पहले ही रिड्यूस हो चुके थे और रेड वाले अभी रिड्यूस हुए हैं, तो आपके फोर्थ और फिफ्थ पार्ट नहीं है। फ्रेंड्स, अब हम आ जाते हैं अपनी फोर्थ यूनिट एनालिटिकल केमिस्ट्री में, जिसका फर्स्ट पार्ट के चारों पॉइंट आपको दिख रहे होंगे, वो चारों के चारों पॉइंट आपको पूरे रिवाइज करने, पूरे स्टडी करना है उनको अच्छे से। तो इसमें से भी कुछ कट नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं चारों पॉइंट, चाहे वो कलर ऑफ सॉल्ट हो, चाहे कितने भी पॉइंट है, वो आपको सारे करने हैं।
फ्रेंड्स, एनालिटिकल chemistry का ही सेकंड पार्ट है action of alkalis NaOH, KOH on certain metals, their oxides and hydroxides. तो ये भी आपको पूरा पार्ट हमें पूरा अच्छे से करना है, इसमें से भी कुछ रिड्यूस नहीं हुआ है। तो चार यूनिट में से सिर्फ एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स में से ही फोर्थ और फिफ्थ पार्ट रिमूव हुआ है, बाकी अभी तक हमें सब पूरा करना है। फ्रेंड्स, हमारा फिफ्थ है मोल कंसेप्ट एंड स्टोइकियोमेट्री। तो इसमें से हमारा ऑलमोस्ट पार्ट खत्म हो चुका है। तो फर्स्ट पार्ट देख लीजिए आप, Gay Lussac's law of combining volumes, Avogadro's law. तो ये हमारा पूरा कम्प्लीटली रिमूव्ड हो चुका है, इसको हमें बिल्कुल भी अब नहीं पढ़ना है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपनी जनरल नॉलेज के लिए आप इसको पढ़ लीजिए, तो आपको ये आगे क्लासेस में हेल्प करेगा, आपकी नॉलेज को बढ़ाएगा। फ्रेंड्स, सेकंड पार्ट है गे लुसेक्स लॉ के बाद है refer to the atomicity of hydrogen, oxygen, nitrogen and chlorine. तो ये वाला पार्ट भी कम्प्लीटली रिमूव्ड हो गया है, लेकिन वही मैं आपको रेफर करूंगा, वही चीज़ कि आप इसको पढ़ लीजिए। मैं रेफर करूंगा कि आप जितना भी रिड्यूस हुआ है सबको पढ़ लीजिए। तो हमारा थर्ड पार्ट जो है vapour density and its relation to relative molecular mass, और इसके दोनों पॉइंट, दूसरे पॉइंट का ए और बी, ये हमारा पूरा पूरा इंक्लूडेड है, इसको हमें पढ़ना है फ्रॉम मोल कंसेप्ट। फ्रेंड्स, जो फोर्थ और फिफ्थ पार्ट है मोल कंसेप्ट, कंसेप्ट के, वो भी पूरा पूरा रिमूव्ड हो चुका है, तो आप इसको भी देख लीजिए। Mole and its relation to mass, fifth part है simple calculation based on chemical equation. बहुत ही सिंपल है वैसे ये कैलकुलेशंस, तो आप इसको कर भी सकते हैं और बाकी आपकी इच्छा है। तो ये फोर्थ और फिफ्थ पार्ट रिमूव हो चुका है, तो आप इसको छोड़ सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी सिक्स यूनिट आ जाती है इलेक्ट्रोलिसिस। उसका first part electrolytes and non electrolytes हमें करना है, पूरा पूरा पढ़ना है। सेकंड पार्ट है substances containing molecules only, ions only, both molecules and ions, इसके दोनों पार्ट ये हमें पूरा कवर करना है, ये हमारे सिलेबस में है for the 2021 examinations for class 10th। Friends, electrolysis का third part definition and explanation of electrolysis, ये भी पूरा इंक्लूड है, हमारे सिलेबस में है। और fourth part and elementary study of the migration of ion से आप देख लीजिए, इसके तीनों पार्ट है। और ये जो बोल्ड लेटर्स में है, the above electrolytic process can be studied in terms of electrolyte used, electrode used, ionization reaction, anode reaction, cathode reaction, use of selective discharge theory wherever applicable. ये वाला पूरा हमें चैप्टर रीड करना है। फ्रेंड्स, इसका फिफ्थ पार्ट है applications of electrolysis, electroplating with nickel, ये देख लीजिए आप दोनों पार्ट इसके और जो बोल्ड में लिखा है वो। तो कुल मिला के इलेक्ट्रोलिसिस चैप्टर का हमें कुछ भी नहीं छोड़ना है पोर्शन, इसके सारे पोर्शन को हमें रिवाइज करना है, हमारा सिलेबस में ये है। फ्रेंड्स, हमारी सेवन्थ यूनिट है मेटलर्जी। तो इसका फर्स्ट पार्ट जो है occurrence of metals in nature, तो ये वाला हमें पूरा पार्ट स्टडी करना है, इससे रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स है वो स्टडी करने हैं। सेकंड जो है stages involve in the extraction, extraction of metals, ये सिलेबस से रिमूव पहले ही हो गया था, आपको एक बार दोबारा आपकी कंफ्यूजन दूर करने के लिए मैं ये बता दे रहा हूँ। तो सेकंड पार्ट आपको नहीं पढ़ना है, इसके कोई भी पार्ट आपको नहीं स्टडी करने हैं।
फ्रेंड्स, जो थर्ड पार्ट है इसका इलेक्ट्रोलिसिस का एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम, ये हमें पढ़ना है पूरा इसके केमिकल मेथड और electrolytic extraction, Hall Heroult's process, तो हमें ये पूरा पढ़ना है। फोर्थ पार्ट जो है इसका alloys, composition and uses, stainless steel, duralumin, brass, bronze और फ्यूज मेटल, सोल्डर, ये हमें नहीं पढ़ना है, ये सिलेबस से रिमूव अभी हुआ है जो लेटेस्ट अपडेट आई थी। फ्रेंड्स, हमारा एट्थ जो यूनिट है वो है स्टडी ऑफ कंपाउंड्स। तो उसका ए पार्ट है हाइड्रोजन क्लोराइड। तो इनमें भी पार्ट्स है, जो पहला पार्ट है हाइड्रोजन क्लोराइड है। हाइड्रोजन क्लोराइड में आपको पूरा चैप्टर पढ़ना है, इसमें से कुछ भी रिमूव नहीं किया गया है, जितने भी पॉइंट्स है इसके आप वो सारा पढ़ेंगे, आपके सिलेबस में वो इंक्लूड है। नेक्स्ट हमारा है बी पार्ट अमोनिया। तो अमोनिया से थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है, लेकिन आप पहले इतने को देखिए। इसमें जो है laboratory preparation ammonia from nitrites और ये बोल्ड लेटर वाला, ये आपके पांच पॉइंट्स है, ये आपका पूरे सिलेबस में है, आपको इसमें से कुछ भी नहीं छोड़ना है, आपको सारा पढ़ना है, तो आप इसको नोट करते जाइए एक जगह। फ्रेंड्स, आप ये देखिए एक्वेस सॉल्यूशन ऑफ अमोनिया, ये वाला पार्ट भी आएगा, लेकिन अब देखिए लास्ट पार्ट जो है अमोनिया का, uses of ammonia, manufacture of fertiliser, explosive, nitric acid और ये जितने भी है इसके, तो ये वाला पार्ट पूरी तरीके से रिमूव हो गया है, uses of ammonia. Last part है अमोनिया चैप्टर का, तो आप इसको छोड़ सकते हैं, ये आपके सिलेबस से रिड्यूस हो चुका है। फ्रेंड्स, अब हमारा सी पार्ट है नाइट्रिक एसिड। नाइट्रिक एसिड पूरा चैप्टर एज it is जैसा है वैसा ही आएगा, उसके सारे पॉइंट्स आएंगे। देख लीजिए आप, तीन पॉइंट है, थोड़ा बेसिक लिखा है, और ये आपका फुल चैप्टर आएगा, इसमें से आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट डी पार्ट है सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड में पहला ही पार्ट जो है manufacture by contact process, equation with condition where applicable, तो ये फर्स्ट पार्ट ही रिमूव कर दिया गया है और ये लेटेस्ट अपडेट में है। आप ये जान लीजिए कि रेड पेन से जितना भी मैंने टिक करा है वो सारा अभी रिमूव हुआ है लेटेस्ट अपडेट में, और ब्लू पेन से जो पहले रिड्यूस सिलेबस की पीडीएफ आई थी आईसीएसई काउंसिल से, वो तब रिड्यूस हुआ था। फ्रेंड्स, हमारा नाइन्थ यूनिट अब स्टार्ट होती है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो उसका फर्स्ट पार्ट देख लीजिए, इंट्रोडक्शन टू ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ये वाला फर्स्ट पार्ट पूरा आपको पढ़ना है, आपके सिलेबस में है। Second part structure and isomerism, ये आपका पार्ट पूरा इंक्लूड है। दोनों पार्ट आपको अच्छे से पढ़ने हैं। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के इसके जितने पॉइंट है सब आपको रिवाइज करना है, कुछ भी नहीं रिमूव हुआ है। फ्रेंड्स, इसी का थर्ड पार्ट देखेंगे हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, homologous series characteristics with example, ये वाला पूरा पार्ट आएगा। थर्ड पार्ट है ये, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ पार्ट भी पूरा आएगा जो है सिंपल नॉमेनक्लेचर। तो हमारे चार पार्ट हमने देख लिए हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से, चारों के चारों पार्ट हमारे फुल सिलेबस में इस बार आएंगे।
फ्रेंड्स, अब फिफ्थ पार्ट तक हमने देख लिया है हाइड्रोकार्बन्स जो है हमारा फोर्थ तक हमने देखा था, फिफ्थ अब हमारा पूरा आएगा हाइड्रोकार्बन्स, और जितना बोल्ड में लिखा है only main properties particularly addition products with hydrogen and halogen namely Cl2, Br2 and I2 pertaining to alkenes and alkynes। तो ये हमारा पूरा आएगा फिफ्थ पार्ट तक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से। फ्रेंड्स, जो मैंने अभी आप तक बताया था कि फिफ्थ पार्ट तक पूरा सिलेबस आएगा, तो अब इसमें से भी रिड्यूस हुआ है जो अभी लेटेस्ट अपडेट आई है उसके हिसाब से। तो सिक्स पार्ट जो है alcohols, ethanol preparation, properties and uses, ये वाला पूरा पार्ट रिमूव कर दिया गया है। और जो सिक्स सेवन पार्ट है वो है कार्बोक्सिलिक एसिड्स, ये वाला पार्ट भी पूरी तरीके से रिमूव कर दिया गया। तो हमारा सिलेबस का यहीं एंड होता है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Subscribe, share, like and comment. Thanks for watching.